Good morning, good morning, good morning all of you. Audio video एक बार बता दीजिए, क्लियर है सभी को? ऑडियो वीडियो सभी को क्लियर है? Good morning Saloni. Audio video एक बार कंफर्म कर दें सभी लोग, सभी को ठीक आ रही है आवाज? ओके, स्टार्ट करें। पीडीएफ ये वाली आप लोगों को मिल गई होगी, कल शेयर कर दिया था मैंने, आपके फोल्डर में भी अपलोड कर दिया है, टेलीग्राम पे भी शेयर कर दिया था, और यूट्यूब पे जो लोग देखेंगे वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देख लीजिएगा, वहां पे भी पीडीएफ का लिंक आपको मिल जाएगा। तो यूपी लोकल जो हम स्टार्ट किया था, हमने एक क्लास की थी, वो पीडीएफ मिल गई। आज सेकंड लेक्चर है, ये पीडीएफ भी अवेलेबल हो गया है। और आरओ एआरओ का जो एग्जाम है यूपी का, और स्टेट पीसीएस का जो एग्जाम है, स्टेट लोकल के जो भी पेपर होंगे, यूपी के जो भी पेपर हो, यूपी लोकल वहां सब में हेल्प करेगा आपको। सबसे पहले हम बात करें, एक स्कीम है हृदय स्कीम। ये स्कीम मैंने आपको GK Current Affairs में पढ़ाई हुई है। दो स्कीम मैंने एक साथ आपको बताई थी, एक स्कीम का नाम था अमृत और एक हृदय। दो प्रोग्राम है, एक है अमृत और एक योजना है हृदय। दोनों ही प्रोग्राम एक ही मिनिस्ट्री के हैं। पहले मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट बोलते थे, अब इसका नाम ministry of housing and urban affairs. इस मंत्रालय का नाम अभी MOHUA, ministry of housing and urban affairs, ये मंत्रालय है। Ministry of housing and urban affairs, ministry of housing and urban affairs. इस मंत्रालय का प्रोग्राम है अमृत भी और हृदय भी, दोनों योजना इसी मिनिस्ट्री के हैं, ministry of housing and urban affairs. AMRUT का मतलब है Atal mission for rejuvenation and urban transformation, ये इसका नाम है। पढ़ा चुके हैं GK Current Affairs में, थोड़ा सा मैं आपको याद दिला रहा हूं दोबारा। तो Atal mission for rejuvenation and urban transformation मतलब अर्बन सिटीज में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए है अमृत।
जैसे प्रॉपर सीवर नेटवर्क हो, पानी की निकासी का रास्ता हो, ग्रीन बेल्ट डेवलपमेंट हो, ज्यादा पॉल्यूशन करने वाले व्हीकल्स के बजाय ग्रीन व्हीकल्स ज्यादा आए, उसके लिए है। हृदय योजना है हेरिटेज सिटी के डेवलपमेंट के लिए, हेरिटेज सिटी के डेवलपमेंट के लिए वहां पे इंफ्रा वगैरह को बेटर करना। तो दो योजनाएं, AMRUT, Atal mission for rejuvenation and urban transformation, full form वगैरह पूछ लेता है एग्जाम में, बताया था मैंने, दोबारा लिख देता हूं मैं। Atal mission for, Atal mission for rejuvenation and urban transformation, Atal mission for rejuvenation and urban transformation. तो अर्बन एरिया के डेवलपमेंट के लिए अमृत योजना है और हेरिटेज सिटी के डेवलपमेंट के लिए हृदय योजना है। पॉइंट ये है, हृदय स्कीम में जितने हेरिटेज सिटी कवर किए गए हैं उसमें यूपी से कितने हैं? यूपी के दो हैं, मथुरा और बनारस। ये पहले भी बताया वो क्वेश्चन था, एक दो साल पहले यूपी में पूछा भी था, सेम क्वेश्चन आया था और पढ़ा के भेजा वो क्वेश्चन था ये कि हृदय योजना में जो जो हेरिटेज सिटी कवर्ड है वो हेरिटेज सिटी, जैसे सेंटर का कोई एग्जाम होगा तो वहां पे हृदय योजना पूछ लेगा, यूपी का एग्जाम होगा तो पूछ लेगा यूपी वाले कौन से दो हैं बताओ, किसी और स्टेट का है तो वो अपने बारे में पूछ लेगा हमारे यहाँ का कौन सी हेरिटेज सिटी कवर्ड है इसमें। तो हृदय योजना the ministry of housing and urban affairs, इसी मंत्रालय को शॉर्ट में हम कहते हैं MOHUA, ministry of housing and urban affairs, MOHUA. इस स्कीम का नाम क्या है? Heritage city development and augmentation योजना। हृदय की फुल फॉर्म है heritage city development and augmentation योजना। 2015 में ये लॉन्च हुआ था। क्या पर्पस था? हेरिटेज सिटी के डेवलपमेंट के लिए। तो हृदय योजना the ministry of housing and urban affairs, इन्होंने 2015 में लॉन्च किया। इस स्कीम का full form the heritage city development and augmentation योजना। फोकस किस बात पे है? हेरिटेज सिटी का होलिस्टिक डेवलपमेंट किया जाए, हेरिटेज सिटीज की जो जो समस्याएं हैं उनको इंप्रूव किया जाए, उनको प्रॉब्लम्स को दूर किया जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर करना, जिससे टूरिज्म भी बढ़ेगा, इकोनॉमी भी ग्रो करेगी। तो हेरिटेज सिटी अगर बेटर होगा तो हेरिटेज को हम प्रोटेक्ट भी कर पाएंगे, टूरिज्म भी बढ़ेगा, रास्ते भी मिलेंगे लोगों को निकलने के लिए। कई सारी हेरिटेज सिटी है जहां इंफ्रा का प्रॉब्लम है, तो वो सब चीजें हृदय योजना के तहत हम कवर करेंगे। The scheme aims to preserve and Revitalize soul of the heritage city, revitalize soul of the heritage city to reflect the city unique character by encouraging aesthetically appealing, कलात्मक, accessible, informative and secured environment. कि जो लोग जाएं वो भी सेफ रहें, प्रॉपर लाइटनिंग हो, फुटपाथ हो ट्रैवल करने के लिए, टूरिज्म बढ़ेगा, इकोनॉमी बढ़ेगी, हेरिटेज सिटी का प्रोटेक्शन भी होगा। कौन कौन से सिटी इसमें कवर्ड हैं? इसमें ये सारे सिटी हैं, उनमें यूपी के कंटेक्स्ट में आपको ध्यान रखना है। यूपी के दो सिटी इसमें है, मथुरा एंड बनारस। यूपी वाले इसमें दो हैं, मथुरा एंड बनारस। ये हो गया हेरिटेज यो-, ये हृदय योजना, हेरिटेज सिटी डेवलपमेंट के लिए। उसके अलावा कुछ और फैक्ट्स, उत्तर प्रदेश में टाइगर की पॉपुलेशन कितनी है? टाइगर वाली जनगणना हर चार साल में होती है, टाइगर सेंसस हर चार साल में कराया जाता है। टाइगर सेंसस होता है एवरी फोर इयर्स, ये हमने जीएस में आपको पढ़ाया हुआ है, एनवायरमेंट वगैरह में ये सब कवर हो चुका है। टाइगर सेंसस हर चार साल में कराया जाता है। टोटल टाइगर पॉपुलेशन, अब सबसे ज्यादा टाइगर की बात करें, मैक्सिमम टाइगर जो है वो मध्य प्रदेश में है, बताया था हमने 526। सबसे ज्यादा टाइगर पॉपुलेशन एमपी के पास है 526, उसके बाद कर्नाटका 524। उत्तर प्रदेश के कंटेक्स्ट में जो टाइगर सेंसस पूरे इंडिया का आता है उसमें एमपी सबसे ऊपर है, कर्नाटका सेकंड है, यूपी का स्थान नंबर ऑफ टाइगर में कितना है, फोर्थ। यूपी की जो, अ, काउंटिंग में उसमें देखें फोर्थ रैंक पर है, रैंक्ड फोर्थ। टाइगर पॉपुलेशन में उत्तर प्रदेश चौथे नंबर पे है, नंबर एक एमपी है, नंबर दो कर्नाटक है, यूपी फोर्थ पे है। यूपी में टाइगर की संख्या 205, 2022 के डाटा के अकॉर्डिंग 205। अब इसके बाद डाटा आएगा 2026 में। हर फोर ईयर में टाइगर काउंटिंग का डाटा आता है, टाइगर सेंसस होता है। तो कितनी पॉपुलेशन बढ़ी है, अगर 18 से 22 हम कंपेयर करें, अभी टाइगर पॉपुलेशन 2022 के डाटा के अकॉर्डिंग 205 है, तो 18 से लेकर 22 में टाइगर का क्या स्टेटस रहा, बढ़ा या घटा, परसेंटेज इंपॉर्टेंट हो गई यहां पर, पीसीएस में पूछ लेगा, पीसीएस में परसेंटेज ही पूछ लेगा, बताओ कितनी है। 18.49% टाइगर पॉपुलेशन 18 से 22 के बीच में इंक्रीज किया है यूपी के अंदर, ठीक है। तो टाइगर का जो सेंसस, जो डाटा आया उसमें टोटल टाइगर इंडिया में कितने हैं, एमपी में कितने हैं, कर्नाटक, सब पढ़ा चुका हूं पहले। यहाँ यूपी के कंटेक्स्ट में हमें बात करनी है। टोटल टाइगर पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश के अंदर 205 है इस बार के डाटा में, जो कि पिछली बार 173 था, और ये परसेंटेज 18.49% इंक्रीज किया है पिछले चार साल में। पूरे इंडिया में टाइगर इंक्रीज किया है, यूपी में भी 18% के ऊपर है। यूपी में टाइगर की संख्या फोर्थ नंबर पर आता है यूपी। सबसे ज्यादा नंबर ऑफ टाइगर यहां पर Dudhwa tiger reserve, Dudhwa tiger reserve, Dudhwa tiger reserve, टोटल टाइगर इंडिया में अगर संख्या देखें तो दुधवा जो है 135, टोटल टाइगर की संख्या देखें 135 नंबर पे है दुधवा, मतलब 135 टाइगर के साथ दुधवा चौथे स्थान पर है, दुधवा चौथे स्थान पर। इसमें एक करेक्शन ये देख लेना, उत्तर प्रदेश टोटल टाइगर में फोर्थ है कि नहीं, इसमें डाउट है। यूपी टोटल टाइगर पॉपुलेशन में फोर्थ है कि नहीं, क्योंकि एमपी टॉप पर, कर्नाटका सेकंड पर, ये हमें चेक करना पड़ेगा फोर्थ पर है कि नहीं। हाँ ये जरूर है कि यूपी का दुधवा जो है किसी टाइगर रिजर्व में सबसे ज्यादा टाइगर जो पाए जाते हैं दुधवा चौथे नंबर पे है, ये है पॉइंट। यूपी ओवरऑल फोर्थ है कि नहीं ये चेक करना पड़ेगा, पर यूपी का दुधवा जो है जितने टाइगर रिजर्व भारत में है उनमें दुधवा का स्थान चौथा है नंबर ऑफ टाइगर में, ये थोड़ा करेक्शन कर लेना इस बात में। तो टोटल टाइगर पॉपुलेशन यूपी में 205 है। रैंकिंग यूपी की कितनी है ये एक बार चेक करना पड़ेगा। पर दुधवा टाइगर रिजर्व भारत के जितने टाइगर रिजर्व हैं उनमें चौथे स्थान पे है नंबर ऑफ टाइगर में, ये है पॉइंट। टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश में चार हैं, दुधवा यूपी का पहला टाइगर रिजर्व। अब ये भी क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का पहला टाइगर रिजर्व कौन था? दुधवा था, लखीमपुर खीरी और कुछ हिस्सा बहराइच का पड़ता है, बता चुके हैं ये। दूसरा है अमनगढ़, डिस्ट्रिक्ट है बिजनौर। पीलीभीत टाइगर रिजर्व नाम में ही लिखा है, पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट है ये। रानीपुर टाइगर रिजर्व जो हाल ही में डिक्लेयर हुआ है ये चित्रकूट है। रानीपुर टाइगर रिजर्व जो भी कुछ समय पहले ही डिक्लेयर हुआ है, चित्रकूट में डिस्ट्रिक्ट है ये। तो चार टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश के पास, दुधवा पहला है और लेटेस्ट डिक्लेयर हुआ है रानीपुर। तो उत्तर प्रदेश में कितने टाइगर रिजर्व? चार, पहला दुधवा और चौथा रानीपुर। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन है ये भी क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one district one product. One district one product ये प्रोग्राम किस स्टेट ने शुरू किया था? ये उत्तर प्रदेश ने लॉन्च की थी स्कीम 2018 में, जनवरी 2018 में। यूपी की रैंक भी फोर ही है सलोनी, एक बार चेक कर लो, मैं ये बोल रहा हूं फोर मैंने बताया है, पर फोर एक बार चेक कर लो कि फोर्थ है कि नहीं। टाइगर पॉपुलेशन में यूपी का स्थान एक बार आप चेक जरूर कर लीजिए, डाउट नहीं रहना चाहिए। नंबर एक एमपी है, नंबर दो कर्नाटका है। यूपी की रैंक एक बार चेक कर लो, नंबर ऑफ टाइगर में यूपी किस स्थान पर है, चेक कर लिया, फोर्थ ही है, ठीक है। वो थोड़ा सा मेरे को डाउट आ रहा था, एक्चुअल फैक्ट्स इतने हैं। यूपी का स्थान फोर्थ है, एक बार नोट कर लेना ये।
यूपी का स्थान भी टाइगर में फोर्थ है, चेक कर लिया है तो उसको कंफर्म कर लो, वहाँ नोट कर लो। अगला सवाल, फैक्ट्स कई बार इतने होते हैं कि माइंड जो है कई बार कंफ्यूजन आता ही है। <coughs> One district one product, one district one product, क्योंकि होता क्या है स्टूडेंट के लेवल पे मान लो उसको अभी सिर्फ नया डाटा याद रखना है, टीचर के दिमाग में पुराना डाटा भी चल रहा होता है, अट्ठारह का डाटा, चौदह का डाटा, तो इतने सारे फैक्ट्स हो जाते हैं कि याद रखना मुश्किल हो जाता है कई बार, और याद रहेगा भी तो कंफ्यूजन कहीं कहीं हो जाती है, नंबर का जहां पर वो आता है। अब जैसे रैंकिंग कई बार चौदह का डाटा, अठारह का डाटा, बाईस का डाटा और लगातार चेंजेस, तो स्टूडेंट को तो एक लेटेस्ट वाला याद करना होगा, टीचर को वो सारे पुराने याद है, तो उसमें कंफ्यूजन बढ़ती है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, ये उत्तर प्रदेश ने योजना लॉन्च की थी। हर डिस्ट्रिक्ट में कोई ना कोई फेमस प्रोडक्ट है, उसको प्रमोट किया जाए। जैसे मेरठ में क्रिकेटिंग गुड्स बनते हैं, आगरा में, कानपुर में लेदर है, तो एक हर डिस्ट्रिक्ट का कोई इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट जिसको प्रमोट किया जाए, जिसके एक्सपोर्ट वगैरह को भी बढ़ावा दिया जाए। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जो प्रोग्राम है ये उत्तर प्रदेश ने शुरू किया था 2018 में। क्योंकि ये प्रोग्राम सक्सेसफुल रहा तो सेंटर ने भी इसको अडॉप्ट किया, सफल योजना रही इसलिए सेंटर ने भी इसको अडॉप्ट कर लिया था। क्वेश्चन बनता है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट सबसे पहले किसने शुरू किया था? यूपी ने। क्योंकि ये पॉपुलर रहा इसलिए सेंटर ने भी इसको अडॉप्ट कर लिया था। ठीक है, तो one district one product. Ministry of food processing industry वो भी इससे जुड़ गए। इसके अलावा department for promotion of industry and internal trade उनके अंतर्गत आता है ministry of commerce and industry के तहत। सेंटर में क्वेश्चन आ जाए कि कौन डिपार्टमेंट के अंदर आ रहा है, department for promotion of industry and internal trade DPIIT के अंतर्गत। और डीपीआईआईटी किस मंत्रालय के अंतर्गत है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के अंतर्गत। तो सेंटर जो स्कीम चला रहा है ये ODOP, department for promotion of industry internal trade के अंतर्गत, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री का डिपार्टमेंट है, उसका हिस्सा है। ठीक है, अब इसको पढ़ें। One district one product programme ये लॉन्च हुआ to help district reach their full potential, कि किसी जिले की जो पॉपुलर चीजें हैं वो कैसे प्रमोट हों, कैसे वो नेशनली और ग्लोबली प्रमोट हों, उनके एक्सपोर्ट वगैरह को बढ़ावा भी कैसे मिले, जिससे उस डिस्ट्रिक्ट की इकोनॉमी तो सुधरेगी ही, ओवरऑल स्टेट की इकोनॉमी सुधरेगी, अल्टीमेटली कंट्री को बेनिफिट करेगा। प्लस जो कल्चरल चीजें हैं वो भी लोग जान पाएँगे, कहाँ पर किस तरह की चीजें बनती हैं, क्या पॉपुलैरिटी है, क्या उसकी खासियत है, ये भी लोग जान पाएँगे। तो one one district one product programme launched to help district to reach their full potential, foster economic and socio cultural growth, जिससे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी बढ़ेंगी, खासकर ग्रामीण क्षेत्रों को भी फायदा मिलेगा, रोजगार बढ़ेगा।
भाई वो प्रोडक्ट पॉपुलर होगा तो उसकी इंडस्ट्री फैक्ट्री लगेंगी, वो प्रोडक्ट ग्रो करेगा, लोग उस काम में इन्वॉल्व होंगे, मैन पावर रूरल एरिया में रोजगार पाएगी, ये सब फायदे होंगे। The scheme aims to turn every district in India into an export hub through promotion of the product. तो प्रोडक्ट को प्रमोट किया जाएगा जिससे एक्सपोर्ट वगैरह भी बढ़ेगा। पहले तो भारत में प्रमोट होगा, भारत के बाहर भी ये चीजें जाएंगी। पहले इसको उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया था 2018 में कि जो उनके 75 जिले हैं उनके प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि ये सफल रहा इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी इसको एडॉप्ट किया था। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत छोटे बिजनेसेस जो हैं उनको सपोर्ट करना, कैपिटल जरूरत पड़े तो कम ब्याज पे लोन वगैरह देना, नए बिजनेस सेटअप करने में, इंडस्ट्री फैक्ट्री लगाने में भी हेल्प करना। <clears throat> तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में सरकार क्या सपोर्ट करेगी? छोटे बिजनेसेस को सपोर्ट करना, कम ब्याज पे लोन भी मिलना, फंडिंग का इंतजाम उनके लिए करना, नई यूनिट को सेटअप करने में सपोर्ट भी करना। ठीक है, अगला पॉइंट, उत्तर प्रदेश सरकार की एक योजना है कन्या सुमंगला योजना। कन्या सुमंगला योजना अक्टूबर 2019 में लॉन्च हुई थी, लखनऊ उत्तर प्रदेश से। कन्या सुमंगला योजना 2019 अक्टूबर लखनऊ से लॉन्च किया गया था। क्या है ये? नाम से ही क्लियर है कि गर्ल चाइल्ड के लिए होगा, गर्ल चाइल्ड के लिए है और किस चीज के लिए? मॉनेटरी बेनिफिट के लिए, मनी रिलेटेड सपोर्ट के लिए। दो कीवर्ड आ गए, गर्ल चाइल्ड के लिए है, नाम से ही पता लग रहा है, और मनी सपोर्ट के लिए है। डेट भी पूछ लेता है कब शुरू हुई थी, 25 अक्टूबर 2019 को डेट भी आ जाता है। स्टेट पीसीएस वगैरह में ध्यान नहीं देते, कुछ भी पूछ लेते हैं, डेट पूछ लेंगे। तो डेट वगैरह याद रखना मुश्किल काम भी है, पर ये कम से कम इस स्कीम में जरूर ध्यान रखो। The Kanya Sumangala Yojana is an innovative monetary benefit scheme जिसका उद्देश्य है फैमिली में अगर दो तक गर्ल चाइल्ड है तो उनके लिए सपोर्ट मिलेगी। गर्ल चाइल्ड की लिमिट कितनी है इस योजना में? दो। अगर दो तक गर्ल चाइल्ड है, एक हो या दो हो, मैक्सिमम लिमिट दो चाइल्ड तक है अगर है तो उसमें मॉनेटरी बेनिफिट मिलेगा। और यूपी सरकार की योजना है ये। The Kanya Sumangala Yojana is an innovative monetary benefit scheme जिसका उद्देश्य है गर्ल चाइल्ड को अपलिफ्टमेंट के लिए काम करना, प्रमोशन के लिए काम करना। The scheme offer money related support under this scheme. जो गार्डियन और पेरेंट हैं जिनके दो तक गर्ल चाइल्ड अगर हैं, up to two girl child अगर हैं, तो उनके गार्डियन को सपोर्ट मिलेगा, गार्डियन को सपोर्ट मिलेगा जिससे उन बच्चों की अपब्रिंगिंग, उनकी जो अपलिफ्टमेंट है वो बेटर हो सके, उनको ग्रो किया जा सके, उनकी शिक्षा वगैरह में सपोर्ट मिल सके। तो ये स्कीम मनी रिलेटेड सपोर्ट दे रही है गार्डियन या पेरेंट्स को जिनके दो तक गर्ल चाइल्ड अगर है मैक्सिमम, एक परिवार में दो तक अगर लड़की है तो उनको सपोर्ट मिलेगा। 25 अक्टूबर 19 लखनऊ से इस योजना को शुरू किया गया था। क्या क्या इसके की फीचर्स हैं और कौन लोग एलिजिबल हैं?
अब यूपी वाला ही कोई है और योजना में एनरोल करना चाहे या इसका लाभ लेना चाहे तो पता होना चाहिए भाई किसके लिए है। तो की फीचर्स क्या है? ये फ्लैगशिप योजना है उन परिवारों के लिए जिसमें गर्ल चाइल्ड है। दोज विद गर्ल चाइल्ड, जिनके यहाँ गर्ल चाइल्ड है, फिफ्टीन थाउजेंड रुपी तक का बेनिफिट उनको इस योजना में मिलेगा। The scheme emphasize providing financial support to girl child along with helping UP girl finish their education successfully. शिक्षा वगैरह में उनको सपोर्ट मिलेगी। जब फैमिली को सपोर्ट मिलेगा या लड़कियां भी पढ़ी लिखी होंगी, फीमेल फीटिसाइड वगैरह के मामलों में भी कमी आएगी। और जो लोग लड़की के नाम पर कि लड़की है वो लड़कों से कंपीट कैसे करेगी, इस तरह की जो भावना लोगों की है, गलत इंटेंशन है, फीमेल फीटिसाइड भ्रूण हत्या के मामले जो बहुत बढ़ते हैं, जिस कारण सेक्स रेशियो भी कम होता है देश का, इम्बैलेंस होता है, वो चीजें भी कम होंगी। क्योंकि लोग लड़की को एक फाइनेंशियल बर्डन के तौर पर भी देखते हैं, जबकि अब वो समय नहीं है, लड़कियां कई क्षेत्रों में अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। तो सरकार की इस तरह की जो योजनाएं हैं कहीं ना कहीं उन चीजों में कमी भी लाएंगी, लोगों में अवेयरनेस भी होगा, फाइनेंशियल सपोर्ट भी मिलेगा, एजुकेशन में भी लड़कियों को सपोर्ट मिलेगी, तो फीमेल फीटिसाइड भी कम होगा, जिससे सेक्स रेशियो अल्टीमेटली देश का इंप्रूव होगा। तो it also aim to eliminate female feticide के मामले भी कम होंगे, इक्वलिटी थोड़ी बढ़ेगी, सेक्स रेशियो वगैरह में भी इंप्रूवमेंट होगा। This scheme has won laurel for its commitment towards supporting girl children. इस स्कीम को अप्रिसिएशन भी मिला कि गर्ल चाइल्ड को सपोर्ट कर रहे हैं अलग-अलग स्टेजेस पे, उनकी लाइफ के अलग-अलग स्टेजेस पे ये योजना सपोर्ट कर रही है। लो इनकम फैमिलीज के लिए ये योजना बहुत जरूरी है कि उनके जो डॉटर्स हैं उनको एजुकेशन मिले। लो इनकम फैमिलीज, वहां पे प्रॉब्लम ज्यादा होती है कि वो सपोर्ट नहीं कर पा रहे या उनकी इनकम उतनी नहीं है, तो वहां पे गर्ल्स को एजुकेशन वगैरह मिलेगा तो फीमेल फीटिसाइड वगैरह की समस्याएं भी घटेंगी, क्योंकि फाइनेंशियल बर्डन फैमिली पर अगर नहीं आएगा तो गर्ल चाइल्ड एजुकेशन वगैरह हो पाएगा। एलिजिबिलिटी, कौन लोग इसमें एलिजिबल हैं? बेनिफिशियरी जो है वो परमानेंट रेजिडेंट यूपी का होना चाहिए, क्योंकि राज्य सरकार की योजना है। टू डॉट टू गर्ल चाइल्ड तक के लिए एक फैमिली में अगर two up to two girl child है उनके लिए है। फैमिली इनकम थ्री लाख के ऊपर नहीं होना चाहिए, मतलब गरीब परिवारों के लिए है। Account can be open within only six month of the girl child birth. लड़की के जन्म के छह महीने के अंदर अंदर अकाउंट ओपन करना होगा। फैमिली जिसने एडॉप्ट किया है गर्ल को, वो भी एलिजिबल है इस योजना के तहत। अगर किसी ने गर्ल चाइल्ड एडॉप्ट किया है वो भी इस स्कीम के तहत एलिजिबल है। अगर ट्विन गर्ल्स हैं किसी फैमिली में, ट्विन अगर हैं तो थर्ड गर्ल चाइल्ड भी एलिजिबल हो जाएगा इसमें। अगर किसी फैमिली में ट्विन गर्ल हैं तो थर्ड गर्ल चाइल्ड भी एलिजिबल हो जाएगा इनरोलमेंट के लिए।
ट्विन के केस में तीसरा गर्ल चाइल्ड भी एलिजिबल हो जाएगा। Financially struggling family will have ample support for enabling their daughter pursue their dream and ambition as well. ठीक है, अगला पॉइंट, एक प्रोग्राम वुमेन एम्पावरमेंट के लिए यूपी का समय समय पे प्रोग्राम चलता है, मिशन शक्ति। मिशन शक्ति, अब क्वेश्चन क्या है, मिशन शक्ति नाम से आपको नहीं पता लग रहा क्या कहना चाह रहा है। पूछेगा मिशन शक्ति किस से रिलेटेड है। मिशन शक्ति नाम से तो केंद्र में भी प्रोग्राम चले हुए हैं, यहां भी चले हुए हैं। केंद्र में डीआरडीओ ने एक बनाया था एंटी सैटेलाइट वेपन, सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करने वाला। स्टेट की जो ये योजना है यूपी सरकार वाली, वो मिशन शक्ति वुमेन एम्पावरमेंट के लिए है। डीआरडीओ वाला जो था जिसमें anti satellite missile system develop किया था डीआरडीओ ने, वो मैंने साइंस टेक में बताया था, GK Current Affairs में ही, GK Current Affairs में स्पेस प्रोग्राम में बताया था। ये मिशन शक्ति यहाँ जो हम बात कर रहे हैं यूपी सरकार की योजना जो कि वुमेन एम्पावरमेंट के लिए। तो यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ 14 अक्टूबर 2023 को उन्होंने फोर्थ फेज मिशन शक्ति का लॉन्च किया। क्या इसका उद्देश्य है? वुमेन सेल्फ रिलायंस, वुमेन आत्मनिर्भरता को प्रमोट करना, उनकी सेफ्टी और respect. Women self reliance, safety, respect मतलब women empowerment. The fourth phase of the Mission Shakti aims to replicate the success of earlier phases and reach towards broader segment. जो 75 डिस्ट्रिक्ट हैं उन पूरे में ये कैंपेन चला। 75 डिस्ट्रिक्ट जो हैं उन पूरे में ये कैंपेन चला। पहली बार इसकी शुरुआत 2020 में की गई थी। फर्स्ट फेज इसका 2020 में शुरू हुआ था। उसी को फॉलो करते करते हर बार ये फेज चल रहे हैं। अब चौथा फेज लॉन्च किया इस बार। मिशन शक्ति का उद्देश्य है विमेन के अगेंस्ट क्राइम को कंट्रोल करना, उनकी सेफ्टी को इंश्योर करना, रिस्पेक्ट, डिग्निटी, सेल्फ रिलायंस, ये चीजों को बढ़ावा मिले। यूपी गवर्नमेंट ने कई तरह के प्रोग्राम मिशन शक्ति के तहत ऑर्गेनाइज कराए हाल फिलहाल में। इसमें विडो पेंशन स्कीम, अब कई सारे देखो वुमेन शक्ति का मतलब विमेन के लिए राज्य सरकार की कई योजनाएं हैं, जैसे विडो पेंशन स्कीम, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ केंद्र का भी है तो यूपी में भी लागू है। एक जनानी सुरक्षा योजना, उत्तर प्रदेश की अपनी योजनाएं भी, सीएम कन्या सुमंगला योजना, सीएम सामूहिक विवाह योजना, सीएम बाल सेवा योजना और भी कई प्रकार की योजनाएं केंद्र और राज्य सरकार की चल रही हैं जिनका लाभ इनको मिले। और भी कई योजनाएं हैं जिनका बेनिफिट इनको मिले। ठीक है, नीतीश ने डाटा भेजा है, यूपी आठवें नंबर पे है। तो नीतीश इसीलिए मैं बोल रहा हूं वो चेक करना पड़ेगा डाटा, यूपी का स्थान क्या है वो चेक करना पड़ेगा। मुझे कंफ्यूजन थी, मैंने इसलिए पहले बताया। सलोनी ने बताया कि चौथा स्थान है, मुझे डाउट था तो वो चेक करना पड़ेगा।
आप सिंपली क्या करो ना, टाइगर सेंसस वाले में जो डाटा है सीधे सीधे रैंक निकाल लो, सीधे सीधे रैंक निकाल लो। रुको एक बार बच्चा जो आपने भेजा मैं वही देख लेता हूँ पहले। एमपी जब डाटा आया था उस समय पिछला वाला 526 था उस समय टाइगर वहां, ये आप अभी का अपडेट भेज रहे हो, उस समय 526 थे एमपी में, अभी आप बता रहे हैं 785 है। ठीक है, अब इसमें एक बात और याद रखें, स्टेट पीसीएस वाले जो बच्चे हैं, जो ये योजनाएं हैं ना उत्तर प्रदेश की, सीएम सुमंगला योजना बता दिया मैंने, आप इसमें से एक दो योजनाएं जो और लिखी है, सीएम बाल सेवा, ये आपको पढ़ना है, और इसी में सीएम सामूहिक विवाह वाला ही पढ़ना है। जनानी सुरक्षा योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तो मैंने बताया हुआ है पहले। जनानी सुरक्षा योजना ये केंद्र की है, ये चलो मैं करंट में ऐड कर दूंगा, ये जनानी सुरक्षा रहने देना, ये मैं करंट में ऐड करूंगा। इसमें आप सीएम सामूहिक विवाह योजना, सीएम बाल सेवा योजना, ये दो अपने से आपको रीड करनी, नोट कर लो, अपने से ऐड कर लो। सीएम सामूहिक विवाह और सीएम बाल सेवा, ये दो अपने से ऐड कर लो, ये दोनों आपको रीड करने हैं। स्टेट पीसीएस में आने की संभावना है। आरओ आरओ में यूपी लोकल बहुत ज्यादा नहीं रहेगा, स्टेट पीसीएस में भी बहुत ज्यादा नहीं पूछता यूपी और बिहार वाले में, इन दोनों स्टेट में ज्यादा नहीं आता, पर राज्य सरकार की स्कीम वगैरह पे क्वेश्चन बन जाता है, डेट वेट पूछ लेता है। नेक्स्ट है अब कुछ फैक्चुअल डाटा उत्तर प्रदेश के हाइड्रो प्रोजेक्ट। हाइड्रो प्रोजेक्ट कौन कौन से हैं? एक है खारा हाइड्रो प्रोजेक्ट, क्वेश्चन आएगा किस जिले में है? गंगा रिवर पे, गंगा बेसिन में आसन रिवर पड़ती है, गंगा बेसिन क्षेत्र में ही सहारनपुर एक रिवर पड़ती है आसन। बेसिन का मतलब क्या होता है? जहां रिवर और उसके ट्रिब्यूटरी ब्यूटरी सब। बेसिन जब हम बोल देते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि बेसिन जहां है वहां गंगा फ्लो ही कर रही हो। बेसिन का मतलब है जहां तक वो पूरा क्षेत्र है, जहां पर उसकी ट्रिब्यूटरी या वो रिवर का पूरा क्षेत्र, ट्रिब्यूटरी भी आ जाता है बेसिन के अंदर। तो खारा हाइड्रो प्रोजेक्ट सहारनपुर में है, आसन रिवर के ऊपर। माता टीला प्रोजेक्ट, ये ज्योग्राफी में मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, माता टीला बेतवा रिवर पे है, माता टीला बेतवा रिवर पे है। क्वेश्चन आता है जिला कौन सा है? ललितपुर, ये झांसी ललितपुर, झांसी के नजदीक जिला पड़ता है ललितपुर। तो माता टीला प्रोजेक्ट, दो हाइड्रो प्रोजेक्ट हो गए, एक खारा एक माता टीला। खारा आसन रिवर पे, माता टीला बेतवा, बेतवा रिवर कौन कौन से जिले में है? ये सहारनपुर, ये ललितपुर। ललितपुर से एक आध क्वेश्चन तो यूपी में आपको मिल ही जाएगा, ललितपुर में कई चीजें फेमस हैं। Nirgajini, Nirgajini hydro project Muzaffarnagar upper Ganga canal क्षेत्र पड़ता है ये। Nirgajini hydro project Muzaffarnagar upper Ganga canal का क्षेत्र। Obra hydro project Robertsganj Rihand, Rihand river पे है ये। Obra hydro project Rihand river पे है।
रिहंद रिवर, रॉबर्ट्सगंज क्षेत्र। Rajghat hydro project Lalitpur, MP UP border है ये। Rajghat hydro project MP UP border है, बेतवा रिवर, यूपी का ललितपुर पड़ता है इसमें। रिहंद हाइड्रो प्रोजेक्ट, गोविंद वल्लभ पंत सागर भी बताया था मैंने, डैम भी है रिहंद पर। गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम भी है रिहंद पर, ये मिर्जापुर पड़ता है रिहंद रिवर पे। Rihand hydro project, Rihand river, district Mirzapur. Cultural diversity Uttar Pradesh की, Uttar Pradesh की कल्चरल डाइवर्सिटी, कोई फेमस पर्सनैलिटी वगैरह जिनका जन्म स्थान वगैरह यूपी रहा हो। आमिर खुसरो जिसने नौ राजाओं का समय देखा था, इतिहास में इसके बारे में काफी चर्चा की थी हमने। आमिर खुसरो जिसने नौ राजाओं का समय देखा था, कव्वाली वगैरह इसी ने इन्वेंट किया था, कव्वाली स्टाइल ऑफ सिंगिंग इसी की दी हुई है। तबला सितार को इन्वेंट भी इसी ने किया था, आमिर खुसरो ने। तबला एंड सितार को भी इन्वेंट खुसरो ने ही किया था। इसका बर्थ प्लेस है कासगंज, पटियाली एक जगह है यूपी के कासगंज में, पटियाली, पटियाली जगह है, वो इसका बर्थ प्लेस है। आमिर खुसरो ही तबला सितार का इन्वेंटर था। पैरट ऑफ इंडिया, इसी को तोता हिंद बोला जाता है, इतिहास में काफी हमने चर्चा की थी इस पर। बड़ा ख्याल, ख्याल गायकी जो होती है उसके प्रमोटर जौनपुर के ख्याल गायकी के promoter Sultan Hussain Sharqi. Golden age of the Lucknow gharana, music में कुछ फेमस घराने हैं, बनारस घराना, लखनऊ घराना, ग्वालियर घराना, बनारस घराना, लखनऊ घराना, ग्वालियर घराना, ये सब कुछ फेमस घराने हैं म्यूजिक रिलेटेड। तो लखनऊ घराना, लखनऊ घराना सबसे पीक पर कब था म्यूजिक में? नवाब वाजिद अली शाह जब थे, जब अवध में, अवध के नवाब वाजिद अली शाह के समय में ये पीक पर था लखनऊ घराना। म्यूजिक के बड़े शौकीन थे ये, तो नवाब वाजिद अली शाह के समय में लखनऊ घराना म्यूजिक में अपने पीक पर था। शहनाई वादक बिस्मिल्ला खां, मुमताज खान बनारस घराना के हैं दोनों। बिस्मिल्ला खां, मुमताज खान शहनाई वादक दोनों ही बनारस घराना। The only classical dance form of Uttar Pradesh Kathak. Kathak classical dance है नॉर्थ इंडिया का, नॉर्थ इंडिया में भी जैसे कि यूपी। बिस्मिल्ला खां कहाँ के रहने वाले थे, कोई बताए कहाँ के रहने वाले थे बिस्मिल्ला खां? उस्ताद बिस्मिल्ला खां कहाँ के रहने वाले थे? भारत रत्न मिला हुआ है इनको, शहनाई वादक, इनको भारत रत्न भी मिला हुआ है। रहने वाले कहाँ के थे? उस्ताद बिस्मिल्ला खां बनारस।
और भारत रत्न भी मिला हुआ है। अब स्टेट पीसीएस में ऐसे भी क्वेश्चन बन जाएगा, चार नाम दे दिए, इनमें से कौन कौन है यूपी से जिनको भारत रत्न मिला है, ऐसे क्वेश्चन बन जाता है। भारत रत्न मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं, अब ऐसे भी क्वेश्चन बन जाएगा यूपी से कौन कौन है इनको भारत रत्न मिला है, चार नाम दे दिए। बनारस के हैं, ये भी उस्ताद बिस्मिल्लाह खान यहाँ के थे, भारत रत्न इनको मिला था, बनारस घराना को बिलोंग करते थे। एक क्वेश्चन और लिख लो, मुंशी प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद इनका बर्थ प्लेस, मुंशी प्रेमचंद का बर्थ प्लेस बताइए, यूपी में कहां से?
पाइप लाइन आ रही है, उसका फॉर्म भराया जा रहा है, तो भर दें? दो सौ पिचहत्तर रुपये लगेंगे।
कैसी बात नहीं, एक मुंशी प्रेमचंद, जगह बताइए नीतीश। लमही, वेरी गुड, लमही बनारस की में ही जगह है लमही, करेक्ट, लमही वाराणसी, मुंशी प्रेमचंद का जन्म स्थान लमही बनारस। नेक्स्ट पॉइंट, तो द गोल्डन एज ये बता दिया। The only classical dance Kathak जो है यूपी, ये नॉर्थ इंडिया का क्लासिकल डांस है। इसके फेमस कई सारे डांसर मैंने बताया था, जितने महाराज हैं, लच्छू महाराज, बिरजू महाराज, शंभू महाराज, आचन दास महाराज, जितने महाराज हैं वो सब कथक के हैं। तो महाराज किसी के नाम पे भी आए वो सब कथक वाले हैं, ठीक। फादर ऑफ कथक डांस किसको कहा जाता है? ठाकुर प्रसाद। कथक, ये कथक डांस का फादर ऑफ कथक डांस किसको कहते हैं? ठाकुर प्रसाद को। फेमस घराना कथक के लिए जो पॉपुलर है, लखनऊ बनारस दोनों जुड़े हैं इससे। कथक से लखनऊ और बनारस घराना दोनों ही कथक से जुड़े हुए हैं। एक क्वेश्चन और बताओ, मुंशी प्रेमचंद, ये तो पेन नेम था इनका, लिखते इस नाम से थे, इनका असल नाम क्या था? ये इनका पेन नेम था, मुंशी प्रेमचंद नाम से लिखते थे, जैसे मिर्जा गालिब असद नाम से लिखते थे। हाँ लिखा तो है नीतीश ने, धनपत राय श्रीवास्तव, वेरी गुड। कई किताबें हैं इनकी, वरदान, गोदान, गबन, निर्मला, बहुत सारी किताबें हैं। किताबें गोदान, गबन, निर्मला, वरदान कई हैं।
गोदान, गबन, वरदान, निर्मला। और जो उस समय इन्होंने लिखा है आपको ऐसा लगेगा आज के टाइम के लिए भी बिल्कुल सही बैठता है। समय, उस समय के को देखकर भी जो उन्होंने लिखा है वो ऐसा लगता है कि आज के समय में बिल्कुल एज इट इज एप्लीकेबल है। जिस तरह के समाज को उन्होंने उस समय बताया है वो आज भी बिल्कुल प्रैक्टिकल लगता है बात। समय से आगे लिखा है इन्होंने। तो गोदान, गबन, वरदान, निर्मला, ये सब इनकी रचनाएं हैं और भी हैं। मुंशी प्रेमचंद, इनका असल नाम था धनपत राय श्रीवास्तव। धनपत राय श्रीवास्तव, ये इनका एक्चुअल नेम है। जैसे गालिब का नाम तो मिर्जा गालिब बोल रहे हो, उनका पेन नेम असद नाम से लिखते थे वो। धनपत राय श्रीवास्तव इनका सही नाम है, correct. Sorry, next point, Bindadin, Kudau Singh, Khurshid Ali Khan, Shambhu Maharaj, Birju Maharaj, ये सब लोग, ये फेमस पर्सनैलिटी, कोई सिंगर है, कोई डांसर है, ये सभी लखनऊ घराना के हैं। जो कथक वाले हैं उनके ब्रैकेट में कथक लिख दिया है मैंने, बाकी कोई सिंगर लोग भी हैं। तो जो ये नाम लिखे हैं सब लखनऊ घराना के हैं, कुछ कथक डांसर हैं, कुछ सिंगर हैं। कथक वाले जो हैं उनका नाम लिख दिया ब्रैकेट में। महाराज जिनके नाम में आ रहा है वो सब लोग, महाराज जिनके नाम पे आ रहा है वो सब लोग जो हैं वो कथक वाले हैं। पूस की रात, नीतीश, हाँ, वो किसान जो होता है रोज रात को ठंड में खेत की रखवाली करता है, आग जला के बैठा होता है और आंख लग जाती है, सो जाता है, नींद लग जाती है और पूरा खेत सुबह जला होता है। पूस की रात कहानी, हाँ करेक्ट। बहुत कहानियां, पूस की रात है, पहले दूरदर्शन पे भी आता था काफी, दूरदर्शन पे भी काफी आता था। नमक का दरोगा, हाँ सही है, सब उन्हीं की हैं ये। नमक का दरोगा, पूस की रात, हीरा मोती, बूढ़ी काकी, सोझे वतन हूँ। मतलब हिंदी लिटरेचर में पर्सनली मुझे बहुत पसंद है। काफी छोटी उम्र में, मतलब सेवन्थ एट्थ में रहा हूँ मैं, लगभग मैंने किताबें इनकी सारी पढ़ा ली थी, एट्थ एट्थ तक आते आते ही। सातवीं आठवीं तक मुंशी प्रेमचंद मैंने पूरी, लगभग पूरी पढ़ दी थी जितनी किताबें थी इनकी, निर्मला वगैरह सभी। तो लिटरेचर तो मतलब म्यूजिक, लिटरेचर, इन चीजों में तो हॉबी आपकी होनी चाहिए, मतलब आपको समय देना चाहिए, मौका लगे जब। भाई पढ़ाई कर रहे हो टाइम नहीं है, बहुत बिजी अलग बात है, बाकी कोई जॉब कर रहा हो, किसी और प्रोफेशन में हो, म्यूजिक है या कोई स्पोर्ट्स है, लिटरेचर है, अच्छा अच्छा लिटरेचर पढ़ना, वो आपको पीस ऑफ माइंड भी देता है और आपके मैच्योरिटी लेवल को भी बढ़ाता है। हिंदी लिटरेचर में प्रेमचंद का बहुत बड़ा स्थान है। और हर कहानी को पढ़ने के बाद या दूरदर्शन वगैरह पे देखोगे, आधे एक घंटे के लिए जरूर दिमाग में घूमता रहेगा, इतना इन्फ्लुएंशियल लिखा है उन्होंने।
इसके अलावा ये लोग जो हैं ये किससे जुड़े हैं? ये बनारस घराना के कुछ पॉपुलर पर्सनैलिटीज हैं, कुछ फेमस सिंगर वगैरह जो बनारस घराना के हैं। तो लखनऊ घराना से जुड़े हुए कुछ लोग, बनारस घराना के कुछ लोग, ये ये कुछ डांस वगैरह हैं, लोकगीत वगैरह हैं, लोक नृत्य, लोकगीत, ये ब्रज क्षेत्र के हैं। मथुरा के पास ब्रिज भूमि जो है, ब्रिज का क्षेत्र जो है, ये ये वाले जो सॉन्ग वगैरह हैं, लोकगीत हैं, वो इस क्षेत्र के हैं, ब्रज रीजन के। कव्वाली वगैरह जो है नवाबों के समय से चलती थी, तो कव्वाली वगैरह जो है वो अवध क्षेत्र का है, ये यहाँ पे गाई जाती थी। संस्कार गीत, सोहर, नाटक, कव्वाली, ये अवध क्षेत्र, नाटक, ये सब जो है अवध क्षेत्र का। ड्रामा उत्तर प्रदेश में रामलीला वहीं होता है, रासलीला, रामलीला, नौटंकी, ये सब यहीं का है। डांस, जौनपुर के कहार समुदाय के लोग जो डांस परफॉर्म करते हैं उसको क्या कहते हैं? चौरसिया डांस। जौनपुर के कहार समाज के जो लोग हैं वो परफॉर्म करते हैं चौरसिया डांस। कलिंजर फोर्ट, ये यूपी में किस जगह पे? बांदा। कलिंजर फोर्ट उत्तर प्रदेश में कौन सा क्षेत्र है? बांदा, चित्रकूट के पास। गंगा महोत्सव बनारस और प्रयागराज। गंगा महोत्सव जो होता है बनारस और प्रयागराज, गंगा दशहरा भी कहते हैं। फतेहपुर सीकरी में कौन कौन सी चीजें अकबर ने बनवाई थी, ये सब पढ़ा चुका हूं हिस्ट्री में। बुलंद दरवाजा वही है, बीरबल महल वही है, सलीम चिश्ती की दरगाह है, जोधाबाई का महल है, जामा मस्जिद बनी है उसके अंदर, दीवाने खास बना है, पंच महल है, मरियम महल है। तो फतेहपुर सीकरी आगरा में अकबर के समय बहुत सारी चीजें बनी थी, उनके कुछ नाम। तुलसीदास उत्तर प्रदेश के ही थे, कहाँ के? चित्रकूट, राजापुर चित्रकूट। तुलसी मेमोरियल है यहाँ पर, उनका बर्थ प्लेस है राजापुर चित्रकूट। संत हाजी वारिस अली शाह, देवा शरीफ की जो मजार है बाराबंकी, इनसे संबंधित है। देवा शरीफ की जो मजार है, ये दरगाह भी जो है ये हाजी वारिस अली शाह कहाँ पर है? बाराबंकी में है। दश अवतार टेम्पल, ये क्वेश्चन तो बहुत पूछता है, चाहे यूपीएससी का पेपर हो चाहे स्टेट पीसीएस, हर एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये। दश अवतार टेम्पल कहाँ है, पढ़ा रखा है मैंने ये। देवगढ़ पड़ता है झांसी ललितपुर, देवगढ़ झांसी के पास ललितपुर में। दश अवतार टेम्पल गुप्त साम्राज्य के समय, टेम्पल वगैरह इंडिया में गुप्त काल में ही बने हैं, टेम्पल वगैरह इंडिया में गुप्त काल में ही बढ़ना शुरू हुए हैं। तो दश अवतार टेम्पल देवगढ़ ललितपुर। उसके अलावा इकतीस जैन टेम्पल, माता टीला डैम बेतवा रिवर पर, राजघाट डैम बेतवा रिवर पे, ये सब चीजें ललितपुर में ही हैं। मैंने बताया ललितपुर से एक आध क्वेश्चन पूछेगा। तो दशावतार टेम्पल हो या इकतीस जैन टेम्पल हो, माता टीला डैम हो, राजघाट डैम हो, ये सब ललितपुर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है यूपी का। श्रृंगी ऋषि का टेम्पल, मेला वेला लगता है यहाँ, श्रृंगी रामपुर बोलते हैं इसको, फर्रुखाबाद जिला। श्रृंगी ऋषि का टेम्पल श्रृंगी रामपुर फर्रुखाबाद जिला। निजामुद्दीन औलिया का बर्थ प्लेस यूपी का बदायूं जिला। निजामुद्दीन औलिया सूफी संत जो थे उनका बर्थ प्लेस इनका बर्थ प्लेस बदायूं। अकबर के नवरत्नों में उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते थे राजा टोडरमल, जो रिवेन्यू मिनिस्टर थे अकबर के। अकबर के रिवेन्यू मिनिस्टर थे राजा टोडरमल। अकबर के रिवेन्यू मिनिस्टर राजा टोडरमल। निजामुद्दीन औलिया का टॉम दिल्ली में है, ये हमने हिस्ट्री में पढ़ा रखा है। तीन बड़े सूफी संत जो बताए थे हमने उस समय में, निजामुद्दीन औलिया का टॉम जो है वो दिल्ली। नेक्स्ट पॉइंट, तो राजा टोडरमल अकबर के रेवेन्यू मिनिस्टर थे। एनर्जी वगैरह के बारे में उत्तर प्रदेश के कुछ पॉइंट। यूपी में पहला ultra ultra critical thermal power plant ये कहाँ पर बन रहा है? ओबरा सोनभद्र में बनाया जा रहा है। यूपी, ये भी करंट का क्वेश्चन है, अभी करंट का क्वेश्चन है, जल्दी न्यूज में था ये। यूपी में पहला ultra critical thermal power plant कहाँ बनाया जा रहा है? ओबरा सोनभद्र में, Obra Sonbhadra. Uttar Pradesh state electricity council ये कब बना है? ईयर 1959 में। उत्तर प्रदेश का अपना स्टेट इलेक्ट्रिसिटी काउंसिल की स्थापना कब की गई थी? 1959। और यूपी का जितना पावर जनरेशन है वो कहां कहां से हो रहा है? मेन तो थर्मल है। यूपी में इलेक्ट्रिसिटी का मेन सोर्स नंबर एक पे थर्मल, फिर हाइड्रो। न्यूक्लियर का केवल एक ही प्लांट है वहां पर नरोरा में, बुलंदशहर। न्यूक्लियर का एक ही है नरोरा, बुलंदशहर। तो थर्मल पावर, उसके बाद हाइड्रो, फिर न्यूक्लियर, फिर सोलर। सोलर में आपको एक क्वेश्चन यहां पर और ऐड करना है, ये होमवर्क में दे रहा हूं, उसको नोट कर लेना। सोलर में यूपी का स्थान अभी कितना है देश में? सोलर में मैंने कंट्री के टॉप थ्री स्टेट वगैरह पढ़ा रखे हैं, वर्ल्ड में हमारी रैंकिंग कितनी है, टॉप थ्री स्टेट कौन है, यूपी का सोलर में क्या स्थान है, ये क्वेश्चन ये नोट करना है आपको। ये नेट से ढूंढ के निकाल लेना यूपी के सोलर में क्या रैंकिंग है। और दूसरा आपको क्या करना है, ये जो मैंने चारों एनर्जी लिखी है, करंट परसेंटेज यूपी में कितना कितना किससे आता है, ये दो पॉइंट आपको यहां नोट करने हैं।
करंट परसेंटेज, अभी थर्मल का परसेंटेज यूपी में कितना है, हाइड्रो कितना परसेंट आता है, न्यूक्लियर कितना, सोलर कितना। एक तो सोलर की रैंकिंग इंडिया में कितनी है, यूपी किस स्थान पर है सोलर में, और करंट परसेंटेज इन चारों का आपको यहाँ पे ब्रैकेट में नोट करना है। ये दोनों क्वेश्चन लिख लो। तो थर्मल सबसे ज्यादा है, फिर हाइड्रो है, फिर न्यूक्लियर है, फिर सोलर है। यूपी इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन ये कब बना था? 98 में बना था। यूपी का सबसे पहला थर्मल प्रोजेक्ट कौन था? हरदुआगंज। हरदुआगंज स्टेशन अलीगढ़ पड़ता है ये, हरदुआगंज अलीगढ़ 1942 में बना था ये। एकमात्र न्यूक्लियर प्लांट जो यूपी में बुलंदशहर में नरोरा 91-92 में बना था। यूपी में new and renewable energy development agency कब बनी है? New and renewable energy, renewable मतलब सोलर विंड ये वाली जो एनर्जी 1983 में स्थापित हुई है। यूपी आरवीएनएल की स्थापना कब हुई थी? 1980 में। यूपी आरवीएनएल कब बना है? 1980 में बना है। Thermal power, new thermal power construction जो प्रोजेक्ट वगैरह लग रहे हैं यूपी आरवीएनएल इस पे काम करती है। जो भी कंस्ट्रक्शन है न्यू थर्मल पावर प्रोजेक्ट्स वगैरह का वो यूपी आरवीएनएल डील करता है। सबसे पहला ultra critical thermal power plant लगने जा रहा है ओबरा सोनभद्र में। यूपी में मिनरल, मिनरल में यूपी बहुत आगे तो नहीं है। भारत के जो मिनरल रिसोर्सेज हैं लगभग टू परसेंट यूपी, इंडिया के जो मिनरल रिसोर्सेज हैं लगभग टू परसेंट यूपी। यूपी में जो मेन सॉइल है वो एलुवियल है, खेती बाड़ी के लिए अच्छी होती है पर मिनरल उनमें ज्यादा नहीं होते। एलुवियल सॉइल यूपी में ज्यादा, जैसे गंगा के आसपास का एरिया एलुवियल सॉइल है, एलुवियल सॉइल खेती के लिए बहुत अच्छी है पर मिनरल वगैरह उनमें ज्यादा नहीं पाए जाते एलुवियल में। तो यूपी में टू परसेंट लगभग मिनरल रिसोर्सेज हैं इंडिया के, और वो भी यूपी के सदर्न एरिया की तरफ ज्यादा मिलते हैं। ज्यादा मिनरल आपको यूपी के सदर्न एरिया की तरफ मिलेंगे, उसमें भी यूपी एमपी बॉर्डर के आसपास ज्यादा मिलेंगे, पुरानी भूमि है वो। पर गंगा के आसपास का जो एरिया है एलुवियल सॉइल जहां पर है वहां पर मिनरल उतने नहीं मिलते, खेती के लिए वो अच्छी होती है जगह। स्टेट का मिनरल डेवलपमेंट कारपोरेशन कब बना था? 1974 में। कोयला सबसे ज्यादा यूपी में कहाँ? सोनभद्र। कॉपर यूपी में कहां पर है? ललितपुर में। ललितपुर में। अब यहाँ पे लिस्ट बना दी है यूपी के मिनरल वगैरह, ज्यादातर डाटा जो है यूपी स्टेट गवर्नमेंट की साइट से है, तो ऑथेंटिक इसीलिए क्योंकि यूपी स्टेट गवर्नमेंट की साइट से लिया गया। डायमंड यूपी में ज्यादा है नहीं, कुछ एरिया बांदा मिर्जापुर। एमपी में मध्य प्रदेश में डायमंड है, पन्ना में, पन्ना में तो पन्ना के आसपास का ही जो एरिया जैसे बांदा है, बांदा पन्ना बहुत दूरी नहीं, एमपी यूपी बॉर्डर एरिया ही है। चित्रकूट है, बांदा है, पन्ना है, ये सब आसपास के एरिया ही हैं। खजुराहो है, महोबा है। तो डायमंड इंडिया में एक तो पन्ना है मेन, पूरे इंडिया में देखें तो पन्ना, और यूपी के अंदर अगर बात करेंगे तो बांदा और मिर्जापुर क्षेत्र।
और कौन कौन से मिनरल किस जिले में है, जिले वाइज रैंकिंग यहाँ लिख दी है, किस जिले में क्या चीज मौजूद है वो यहाँ लिखा हुआ है। सलोनी, आपने पुराने पेपर जो देखे हैं, अभी तक मैंने जो कंटेंट यूपी का कराया पिछली क्लास में और अभी तक, यहाँ से क्वेश्चन आपको दिखे सीधे सीधे जो पूछे गए हों? अभी तक जितना मैंने बताया है यूपी स्टेट पीसीएस वाले में दिखे क्वेश्चन? पुराने पेपर किसी ने देखे हो तो बताए। तो यूपी के किस किस जिले में क्या मिनरल्स पाए जाते हैं ये लिस्ट आपको तैयार करना है। ये मार्बल कहाँ है, फेल्ड्सपर कहाँ है। अब है ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन। Uttar Pradesh की नेशनल हाईवे में रैंकिंग सेकंड नंबर पे है। उत्तर प्रदेश स्टेट, अगर ये नेशनल हाईवे की लेंथ अगर देखें, महाराष्ट्र टॉप पर है, 18,000 किलोमीटर से ऊपर लेंथ है स्टेट नेशनल हाईवे की महाराष्ट्र के पास। दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश भी तकरीबन 18 के आसपास ही है, महाराष्ट्र 18 के ऊपर है। तो उत्तर प्रदेश की रैंक नेशनल हाईवे की लंबाई के टर्म में अगर देखें तो महाराष्ट्र के बाद दूसरे नंबर पर आता है। यूपी की स्टेट हाईवे अथॉरिटी कब बनी है? 2004 में बनी है। Yamuna expressway industrial development authority, ईडा बोलते हैं इसको, Yamuna expressway industrial development authority, Jewar क्षेत्र जो पूरा डेवलप हो रहा है, न्यू नोएडा, जेवर क्षेत्र, ये सब जो डेवलप हो रहा है, जो एयरपोर्ट वगैरह बन रहा है, वो पूरा इसी अथॉरिटी के अंतर्गत आता है। Yamuna expressway industrial development authority ये स्टेब्लिश हुई थी 2001 में। सबसे लंबा हाईवे स्टेट का, पहले नाम एन एच टू हुआ करता था, अभी एन एच नाइनटीन इसका नाम है। कई सारे हाईवे के नाम नंबर बदल दिए ना, पुराने जो नाम हुआ करते थे नेशनल हाईवे के, उनके नाम बदल दिए गए कई सारे। तो स्टेट का सबसे लंबा जो हाईवे है नेशनल हाईवे 19, पहले नाम ग्रांड ट्रंक रोड एन एच टू था पहले नाम। सबसे लंबा ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे, ग्रीन फील्ड और ब्राउन फील्ड का क्या मतलब होता है? जिस जगह पर स्क्रैच लेवल से काम किया गया हो, जहां पर कुछ भी नहीं रहा हो, बिल्कुल स्क्रैच लेवल से डेवलप किया गया हो, उसे बोलते हैं ग्रीन फील्ड। जहां पर थोड़ा बहुत काम हो रखा हो, थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर था, उसी को डेवलप किया गया हो, उसे कहते हैं ब्राउन फील्ड। ग्रीन फील्ड और ब्राउन फील्ड से मतलब है जहां बिल्कुल स्क्रैच लेवल से डेवलपमेंट किया, कुछ नहीं था, उसे बोलते हैं ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स। और जहां पर कुछ काम हो रखा हो उसके ऊपर आप डेवलप कर रहे हो, वो ब्राउन फील्ड कैटेगरी। तो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे ग्रीन फील्ड मतलब बिल्कुल स्क्रैच लेवल से डेवलपमेंट हो रहा है यहाँ पर। तो कंट्री का सबसे लंबा expressway Purvanchal expressway green field category 340.8 kilometre लंबाई, 340.8 किलोमीटर लंबाई Purvanchal expressway. Uttar Pradesh state road, Uttar Pradesh state road transport corporation ये कब बनी है? 1972 में। उत्तर प्रदेश स्टेट का ब्रिज कारपोरेशन ये ब्रिज कारपोरेशन वाला रहने दो, ये जरूरत नहीं है, काट दो इसको, ये मैंने हटाया था फिर रह गया पॉइंट, ये इसकी जरूरत नहीं है, ध्यान रखो पहला वाला स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन 1972। पहली ट्रेन यूपी में कब चली है? मार्च 1859। इंडिया में तो रेलवे 1853 में शुरू हुआ था, मुंबई थाने पहली ट्रेन चली थी। पहली ट्रेन स्टेट में यूपी में मार्च 1859 में चली थी, कहां से कहां? प्रयागराज से कानपुर चली थी। टोटल रेल नेटवर्क उत्तर प्रदेश के पास 9000 किलोमीटर से ज्यादा का है, जो कंट्री में टॉप पर है। यही आपका सवाल था Saloni. Total rail network UP के पास 9000 किलोमीटर से ऊपर का है, जो कंट्री में नंबर एक पर है। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की लंबाई हमने बता दिया 340 से ऊपर है, 340 किलोमीटर के ऊपर। लखनऊ दूरदर्शन, इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1975। लखनऊ दूरदर्शन की शुरुआत हुई थी 1975। बस सर्विस अयोध्या जनकपुर कुछ साल पहले शुरू की गई थी 2018 में, मई 18 में। अयोध्या जनकपुर, अयोध्या यूपी, जनकपुर नेपाल की राम से जुड़ी हुई जो जो जगहें हैं उनको कनेक्ट किया जा रहा है। तो अयोध्या से जनकपुर के बीच बस सर्विस शुरू की गई, मई 18 में शुरू हुई है। कुछ और इफेक्ट्स यूपी के बारे में, इंडियन आर्मी का जो सेंट्रल कमांड है, मैंने बताया था आर्मी के सात कमांड कौन कौन से हैं, east west north south central, सात कमांड बताए थे। आर्मी के सेवन कमांड में अगर आपको याद हो, सेंट्रल कमांड आर्मी का भी और एयरफोर्स का भी, मैंने कहा था दोनों यूपी है। आर्मी का भी सेंट्रल कमांड यूपी में है, यूपी और एयरफोर्स का भी सेंट्रल कमांड हेडक्वार्टर यूपी में है। आर्मी वाले का है लखनऊ में, एयरफोर्स वाले का है प्रयागराज में। एक मैंने डिफेंस में आपको बताया था पैरा ट्रूपर ट्रेनिंग स्कूल, डिफेंस का जो ये पैरा ट्रूपर ट्रेनिंग स्कूल कहां पर है? ये आगरा में है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी ये कहां पर है? ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा है स्टेट में। फुर्सतगंज अमेठी। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी फुर्सतगंज अमेठी में स्थित है। एजुकेशनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग, जैसे नेशनल लेवल का एनसीईआरटी है, वैसे स्टेट का है एससीईआरटी। जैसे नेशनल लेवल पे एनसीईआरटी, वैसे स्टेट लेवल पे यहाँ एससीईआरटी। ये कब बननी है? 1981 लखनऊ। एजुकेशन के लिए एससीईआरटी स्थापना कब हुई थी? 1981 लखनऊ। स्कूल चलो अभियान प्राइमरी एजुकेशन के लिए कब शुरू हुआ था? 2001 में। साक्षर भारत प्रोग्राम यहाँ कब शुरू हुआ था? 2009 में। सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश के अंदर प्रयागराज 1887 में बनी थी। यूपी की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है प्रयागराज 1887।
Special economic zone UP के पास कौन कौन से हैं, किस जिले में कितने हैं? SEZ, special economic zone, industries वगैरह जहां लगाई जाती हैं, special economic zone SEZ, special economic zone UP में कौन कौन से स्पेशल इकोनॉमिक जोन कहां कहां कितने? ईस्टर्न एरिया में 28 जिलों में है, वेस्टर्न में 30 में है, सेंटर में 10 में है, बुंदेलखंड रीजन में 7 में है। अभी बुंदेलखंड के डेवलपमेंट को लेकर काफी मेगा प्लान लेकर आ रही है गवर्नमेंट। अगला टारगेट यूपी में बुंदेलखंड रीजन जो डेवलप हो नहीं पाया समय के साथ, बुंदेलखंड एरिया यूपी में आप देखेंगे काफी पीछे रह गया डेवलपमेंट में, तो अभी काफी मेगा प्रोग्राम गवर्नमेंट लेकर आ रही है, काफी बड़े प्रोग्राम गवर्नमेंट लेकर आ रही है इस एरिया के लिए। नेक्स्ट पॉइंट, सबसे ज्यादा डेवलप इंडस्ट्रियल एरिया के मामले में यूपी में कौन सा एरिया डेवलप है? जो वेस्टर्न यूपी है। इंडस्ट्रियल सेक्टर में डेवलपमेंट की बात करेंगे तो जो वेस्टर्न यूपी का एरिया है, नोएडा वगैरह सब इसी में आता है, नोएडा, बुलंदशहर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, ये सारा एरिया वेस्टर्न यूपी का जो पार्ट है वो ज्यादा डेवलप्ड है। The most developed area of the state from the point of industrial development, western area. और सबसे कम डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगा बुंदेलखंड के एरिया में। तो गवर्नमेंट का अगला जो टारगेट है वो बुंदेलखंड रीजन के लिए है, बुंदेलखंड रीजन के लिए। सबसे ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने वाली इंडस्ट्री यूपी में एग्रीकल्चर के बाद, सबसे ज्यादा लोग तो एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयड है। यूपी में सबसे ज्यादा लोग जो इन्वॉल्व है वो एग्रीकल्चर में है। एग्रीकल्चर के बाद दूसरे नंबर पे handloom cottage industry, handloom cottage industry जो पिछले कुछ साल में काफी नुकसान में रही, काफी डाउन गई, अब इसको ग्रो करने के लिए प्रयास। तो मोस्ट एम्प्लॉयबल इंडस्ट्री स्टेट में एग्रीकल्चर के बाद हैंडलूम। स्पोर्टिंग गुड्स के लिए कौन फेमस है? आगरा और मेरठ। कारपेट के लिए भदोही, ये क्वेश्चन बहुत आता है, कारपेट्स के लिए भदोही सबसे ज्यादा फेमस है। Council of science and technology UP में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लिए जो काउंसिल बनी 1975 में, 1975। Khadi and village industry board UP में कब बना? 1960 में। पहली शुगर मिल उत्तर प्रदेश में कब लगी है? प्रतापपुर देवरिया में 1903 में। पहली sugar mill 1903 Pratappur Deoria. Major place of interest, घूमने फिरने वाली जगह है, पॉपुलर जगह है, टूरिस्ट वाली। संत कबीर निर्वाण स्थल, कबीर जो है उनकी समाधि कहाँ है? मगहर, मगहर। और इनके बारे में जानकारी, सबसे ज्यादा जानकारी आपको कहां से मिलती है? कबीर बीजक, कबीर बीजक। बुद्ध का स्टैचू लेटी हुई अवस्था में काफी लंबी एक मूर्ति है कुशीनगर में। खनका रशीदिया, ये कहा? मैनपुरी। दश अवतार टेम्पल, ये बहुत बार आया, बताया मैंने, देवगढ़ ललितपुर में। दश अवतार टेम्पल देवगढ़ ललितपुर। और कौन कौन सी फेमस जगह है? गॉड वाराह टेम्पल कासगंज में सोरोन, हरदेव जी टेम्पल मथुरा, रूमी दरवाजा लखनऊ, इमामबाड़ा लखनऊ, गोला गोकर्णनाथ लखीमपुर खीरी, नैमिषारण्य सीतापुर जिला, भारद्वाज आश्रम अक्षय वट ये प्रयागराज, आनंद भवन प्रयागराज, शाकंभरी टेम्पल सहारनपुर। तो ये एक बार रीड करना है, ये कौन कौन सी जगह कहाँ है। तो काफी जगहें आपको ऑलरेडी पता होंगी, जो नहीं पता है बस उनको पढ़ना रहेगा। इमामबाड़ा तो मालूम है सभी को, ये लिखा है इमामबाड़ा लखनऊ। जायशी मेमोरियल, अशफाकुल्ला बुद्धिस्ट स्तूप, कलिंजर फोर्ट, देवी पाटन का मंदिर। तो जो जो इंपॉर्टेंट जगह है वो लिस्ट लिख दी है यहाँ पर। इसके बाद आता है कौन सी जगह है किस नाम से फेमस है, <coughs> कौन सी जगह यूपी में किस नाम से फेमस है। सहारनपुर लकड़ी की चीजें बहुत बनती हैं या वुड कार्विंग। पीलीभीत मिनी पंजाब कहा जाता है। शाह शाहजहांपुर कारपेट के लिए फेमस है, कारपेट के लिए शाहजहांपुर भी है, सबसे ज्यादा फेमस भदोही है। आजमगढ़ यहीं के थे कैफी आजमी, एक बड़े शायर कैफी आजमी यहीं के थे, कैफी आजमी नगर भी कहते हैं आजमगढ़ को। रामपुर सिटी ऑफ नवाब और सिटी ऑफ नाइफ चाकू। प्रतापगढ़, आंवला, बेला भवानी, बेला भवानी मंदिर भी है यहाँ, बेला भवानी मंदिर भी है और किला भी है यहाँ पर। मुरादाबाद ब्रास में काफी काम होता है, यहाँ पे मिट्टी के बर्तन भी बनते हैं। जौनपुर को कहा जाता है शिराज हिंद, शिराज ईरान का एक शहर। तो जौनपुर जब बसा था, जब ये बसाया गया था तो इतना ही खूबसूरत जैसे कि ईरान का शिराज। शिराज मैंने बताया था, जौनपुर को शिराज ऑफ ईस्ट कहा जाता था। अमरोहा ज्योतिबा फूले नगर इसका नाम हो गया। उन्नाव, तो कौन कौन सी जगह है किस नाम से जानी जाती है, क्या कहाँ फेमस है। Unnao Chandrashekhar Azad Nagar, Ghazipur sister of Kashi, Meerutpur revolution अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई थी यहाँ से। सीजर सिटी, बदायूं, निजामुद्दीन औलिया नगर, चंदौली चावल का कटोरा बोलते हैं, चंदौली बनारस के पास जहां चंद्र चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, राइस बाउल कहा जाता है। बागपत मेरठ के पास land of the tiger, Kannauj इत्र के लिए फेमस है। Amethi Chhatrapati Shahu ji Maharaj Nagar, Bhadohi carpet city, Sonbhadra energy capital, energy के लिए आप देख रहे हो थर्मल प्लांट वगैरह की बात हमने की तो वहीं सोनभद्र। ओबरा, ओबरा वहीं है, अनपरा वहीं है। अलीगढ़ तालों का शहर।
तो ये एज इट इज फैक्ट्स याद ही करने पड़ेंगे। तो कासगंज, काशीराम नगर, कानपुर देहात, अब इसमें कुछ समझाने का तो है नहीं। और जो जो रिवर है यूपी की फेमस, कौन कौन से जिलों से गुजरती हैं, यूपी में कौन कौन सी रिवर कौन कौन से जिले से पास करती है, अगला क्वेश्चन ये बनेगा। गंगा कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट पड़ते हैं, यमुना कौन कौन से जिले पड़ेंगे। तो जो यूपी की मेन नदियां हैं, छोटी छोटी जोड़ेंगे तो बहुत सारी हैं, पर जो मेन मेन नदियां हैं वो किन किन डिस्ट्रिक्ट से पास करती हैं, ये लिस्ट यहां तक बना दिया, देख सकते हैं। एक्सप्रेसवे मैंने, मैंने बता ही दिया, गंगा एक्सप्रेसवे, गंगा एक्सप्रेसवे कौन कौन से जिलों से गुजरेगा, गंगा एक्सप्रेसवे कौन कौन से जिले से गुजर रहा है। उसके बाद पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, कहां से कहां कनेक्ट कर रहे हैं तीनों एक्सप्रेसवे और कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट इसमें आ रहे हैं, ये क्वेश्चन बनता है। लास्ट है यूपी आरवीएनएल के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी। यूपी आरवीएनएल अभी जो पावर जनरेट कर रहे हैं, इनकी कैपेसिटी 6134 मेगावाट है। अभी 6134 मेगावाट पावर जनरेशन यूपी आरवीएनएल कर रहा है और चार थर्मल पावर स्टेशन है इनके जो ये ऑपरेट कर रहे हैं। चार थर्मल पावर स्टेशन इनके अंडर में और 6134 मेगावाट पावर जनरेशन ये कर रहे हैं। 1980 में बना था। इसके बाद कौन कौन से पावर स्टेशन है वो हमें ध्यान रखना है। पावर स्टेशन जो यूपी के चार मेन कौन कौन से हैं, अनपरा, ओबरा, परीक्षा और हरदुआगंज। इतनी इतनी कैपेसिटी है, चारों जोड़ोगे 6134 मेगावाट के लगभग आएगा। 6134, ये चार मेन है। अनपरा सोनभद्र, ओबरा 1094 सोनभद्र, परीक्षा झांसी और हरदुआगंज अलीगढ़। ये चार थर्मल पावर स्टेशन यूपीआरवीएनएल के अंतर्गत आते हैं, यूपीआरवीएनएल के कंट्रोल में। और टोटल पावर जनरेशन अभी 6134 किलोमीटर, 6134 मेगावाट, सॉरी 6134 मेगावाट पावर जनरेशन है। चार स्टेशन ये हैं, अनपरा, ओबरा दोनों सोनभद्र में है, परीक्षा झांसी में है, हरदुआगंज अलीगढ़ में है। फिर इसमें यह भी क्वेश्चन बनता है मैक्सिमम जनरेशन किसका है। अगला क्वेश्चन बनेगा, ये मैंने डाटा इसलिए लिखा है, पूछेगा इनमें सबसे ज्यादा किसका है, अनपरा 2630 मेगावाट। सबसे ज्यादा जनरेशन किससे है, अनपरा सोनभद्र से। तो यूपी लोकल अभी फिलहाल ये कंप्लीट कर दिया है हमने। आर ओ ए आर ओ का जो पेपर है वहां जरूरत नहीं इससे ज्यादा, मतलब मैं अपनी तरफ से जो मुझे ऐड करना था वो मैंने इतना ऐड कर दिया है। आपको अपनी तरफ से क्या करना है, मैंने यूपी लोकल बोला था कि जो मुझे डाटा ऐड कराना है वो मैंने ये दो क्लास में कंप्लीट किया है। पीडीएफ भी आपको दे दी है, लगभग तीस पेज से ज्यादा ही होंगे। अपने लेवल पे आप यूपी लोकल में क्या कर सकते हैं, यूपी के जितने पुराने पेपर मिल जाएं, आर ओ आर ओ के तीन पेपर, पीसीएस के पुराने पेपर, वो सॉल्व कर सकते हो डिक्रीजिंग ऑर्डर में।
स्टेट पीसीएस वालों को यूपी की कोई एक लो, लोकल बुक भी रखनी पड़ेगी अपने पास। आर ओ आर ओ में जरूरत नहीं है, यूपी के पुराने पेपर लगाना, आर ओ आर ओ मिल जाए, पीसीएस के पुराने पेपर आरोहण पे पड़े भी हुए हैं, तो पुराने पेपर से काफी यूपी लोकल कवर हो जाएगा। हमने भी पढ़ा दिया, और अपने से चाहो तो कोई एक लोकल बुक ले सकते हो। आर ओ आर ओ में बुक की जरूरत नहीं, स्टेट पीसीएस वाले चाहे तो ले सकते हैं, कई बार और भी कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं और डेप्थ में जाकर, ठीक है। उससे ज्यादा मेरे एंड से जरूरत नहीं ऐड करने की, दो चार पॉइंट कहीं जोड़ने होंगे तो मैं अपने आप ही ऐड करूंगा वो, ठीक है। चलो यहां तक ये बात खत्म। अब जो लोग यूपी लोकल के लिए वेट कर रहे थे वो बताएं, कहीं किसी को लग रहा है और ज्यादा कुछ ऐड करने की जरूरत है? कोशिश की हमने अलग अलग सब एरिया कवर कर दे। थर्टी फोर्टी पेज के आसपास पीडीएफ हो गई होगी, मुझे तीस पेज के ऊपर ही है। अब कहीं पर किसी को कुछ कमी लग रही हो, कुछ और लग रहा है सर ऐड करना है तो बताएं। मेरे हिसाब से आर ओ आर ओ में यूपी लोकल बहुत नहीं रहेगा, इतना ही टाइम इसको देना ठीक है। बाकी पुराने पेपर लगाने में जितने क्वेश्चन आ जाएं वो ठीक है। बाकी सिलेबस आपका और जीएस का बहुत है तो हम उस पर ही ध्यान लगाएं। 140 क्वेश्चन जीएस में आएंगे, 10-12 क्वेश्चन भी लोकल आ जाएं, अगर 12 क्वेश्चन आ जाएंगे तो 5-6 तो जो पढ़ाया उससे बन जाएंगे। बाकी बाकी एरिया जो है जीएस का वो अपने आप में काफी है करने के लिए। दूसरा पार्ट हिंदी में बार बार बोल रहा हूँ, 60 क्वेश्चन हिंदी आएंगे, कुछ लेक्चर हमने भी दिए हैं, पुराने पेपर भी सॉल्व करने हैं। बाकी कॉमन जीएस तो पूरा का पूरा रेडी है आपका, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस जो हम कर रहे थे, 17 तारीख तक हमने क्वेश्चन प्रैक्टिस की थी, 17 तारीख तक क्वेश्चन प्रैक्टिस की थी। उसके बाद CSIR में मैनेजमेंट मैंने पढ़ाया, यूपी लोकल की दो क्लासें करा दी, उनके पीडीएफ वगैरह तैयार किए थे। क्वेश्चन प्रैक्टिस अब फिर से कंटिन्यू कर रहे हैं, कल से आप देखेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस वाली क्लास हम फिर से कंटिन्यू कर देंगे, इवनिंग में चलेगी वो, तो क्वेश्चन प्रैक्टिस लगातार चलेगा, ठीक है। मेरे एंड से जो काम था वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। चलो class, thank you, thank you all of you.